हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel NCERT notes special में। आज हम आपके लिए जो वीडियो लाए हैं ये कृषि और पशुपालन का तीसरा वीडियो है। इससे पहले दो पार्ट हम इसके डाल चुके हैं। अगर आपने अभी तक उनको नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका लिंक दिया गया है, आप वहां से उनको देख सकते हैं। और आप हमारे चैनल के साथ जुड़ रहे हैं, इसके लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद। हम आपके लिए ऐसे ही हर रोज़ जो भी NCERT से संबंधित वीडियोज़ हैं वो आपके लिए लाते रहेंगे। तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए आज शुरू करवाते हैं कृषि और पशुपालन का पार्ट नंबर तीन। आज ये पार्ट कंप्लीट हो जाएगा। हमने कहा था आपको कि सौ क्वेश्चन करवाएंगे, तो सौ क्वेश्चन आज पूरे हो जाएंगे। तो कल से हम जो इसका नेक्स्ट पार्ट है वो करवाएंगे। कल की वीडियो में हम आपके लिए जो कि पशुओं की औसत उम्र होती है, पशुओं के रोग होते हैं, पशुओं की गर्भावधि होती है, फलों और सब्जियों की प्रजातियां, कृषि की विभिन्न शाखाएं, तो वो टॉपिक हम कल की वीडियो में आपको करवाएंगे। तो इस चैनल के साथ जुड़े रहिए और वीडियो का लुत्फ उठाइए। यही क्वेश्चन आपके जो एग्जाम है उनमें आने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहला क्वेश्चन है, खीस में कम मात्रा में कौन सी शर्करा पाई जाती है? तो जो लैक्टोज जो शर्करा होती है खीस में ये कम मात्रा में पाई जाती है। उसके बाद है, खीस में सर्वाधिक मात्रा में क्या पाया जाता है? तो खीस में पाया जाता है विटामिन ए, ठीक है, उसमें पाया जाता है लोहा। भारत में गाय को श्रेष्ठ भारवाही नस्ल कौन सी है? तो गाय की जो श्रेष्ठ भारवाही नस्ल है ये है नागौरी, ठीक है। खीस का पीला रंग किसकी अधिकता से होता है? तो जो कैरोटीन होता है खीस में उसके कारण इसका पीला रंग होता है। ललाट पर उभार किस नस्ल का प्रमुख लक्षण है? तो ये हरियाणा जो नस्ल है उसका प्रमुख लक्षण है। पशुओं में सींग में पहला छल्ला कब बनता है? तो पहला छल्ला यानी जो घुमावदार होते हैं सींग कब होना शुरू होते हैं? तीन वर्ष की जो आयु है उसमें होना शुरू हो जाते हैं। मेवाती गाय को राजस्थान में किस नाम से पुकारते हैं? तो मेवात की जो गाय है उसको बोलते हैं कोसी, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। भैंस की वह नस्ल जो यमुना चंबल घाटी क्षेत्र में पाई जाती है, तो ये है भदावरी। भैंस की नस्ल है जो कि यमुना चंबल घाटी क्षेत्र में पाई जाती है। पशुओं की जनन ग्रंथियों को निष्क्रिय करने को क्या कहते हैं? तो उनको बोलते हैं बंधियाकरण।
वसा प्रशिक्षण किस सिद्धांत पर आधारित है? तो वसा जो प्रशिक्षण है ये अपकेंद्री बल सिद्धांत के ऊपर आधारित है। गाय, भैंस और बकरी में प्रजनन क्रिया क्या कहलाती है? तो गाय, भैंस और बकरी में जो प्रजनन होता है उसको बोलते हैं हम सर्विंग, ठीक है, सर्विंग। गणेश, गणेश किसकी प्रजाति है? तो गणेश है अनार की प्रजाति। सूखे संरक्षित चारे को क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं हे, ठीक है, हे के नाम से जाना जाता है जो सूखा संरक्षित चारा होता है उसको। रानीखेत बीमारी किसमें पाई जाती है? तो रानीखेत पाई जाती है मुर्गी में। उसके बाद राजस्थान की दुधारू गाय, दुधारू गाय है रावी, ठीक है। दूध फेडरेशन का मुख्यालय, दूध फेडरेशन का मुख्यालय कहाँ पे है? जयपुर में है। दुधारू गाय को प्रतिदिन कितने पानी की आवश्यकता होती है? तो लगभग 35 लीटर की उसको पानी की आवश्यकता होती है। किस पशु का दूध क्षय रोग विरोधी है? तो बकरी का, ठीक है, टिब्बी विरोधी बकरी का दूध है। घोड़ों को प्रतिदिन कितने लीटर पानी की आवश्यकता होती है? तो 50 से 60 लीटर पानी की आवश्यकता होती है। दो अंडे देने में कितना समय अंतराल होता है? तो 22 से 28 घंटे, ठीक है, 22 से 28 घंटे का टाइम होना चाहिए। उसके बाद दो अंडे, दो, दोनों अंडों के बीच में इतना अंतराल तो कम से कम होगा ही। इंसुलिन हार्मोन में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो इंसुलिन में होता है सल्फर। रानीखेत बीमारी किस वायरस द्वारा फैलती है? तो रानीखेत बीमारी जो फैलती है उस वायरस का नाम है फिल्टरवेल। जो फिल्टरवेल वायरस है इसके द्वारा बीमारी फैलती है। पाइका बीमारी जो कि गाय में होती है किसकी कमी से होती है? तो ये होती है कैल्शियम और फास्फोरस की जो कमी होती है उससे। पाइका है बीमारी का नाम और किसमें होती है? गाय में। तो आपके पास ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि पाइका बीमारी किस जानवर में होती है, किस पशु में होती है, तो ऐसे करके आपसे पूछ सकते हैं। तो आपको ये भी याद रखना है कि गाय में होती है। कॉपर और कोबाल्ट की कमी से कौन सी बीमारी हो जाती है? कॉपर और कोबाल्ट की कमी से होती है एनीमिया, ठीक है। भैंस की किस नस्ल में हंसिया के आकार के एवं चपटे सींग पाए जाते हैं? तो भैंस की जो नस्ल है लुरती, उसमें क्या पाए जाते हैं? हंसिया के आकार के एवं चपटे सींग पाए जाते हैं। भैंस की किस नस्ल में हंसिया के आकार के, हो गया ना ये क्वेश्चन। भैंस की किस नस्ल के दूध में वसा का प्रतिशत सर्वाधिक है? जो भदावरी है, पहले भी आ चुका है क्वेश्चन, भदावरी जो भैंस की नस्ल है इसमें, इसके दूध में सबसे ज़्यादा वसा पाई जाती है। विदेशी गाय की किस नस्ल में वसा? तो विदेशी गाय की जर्सी, और ये जर्सी कहाँ की है? इंग्लैंड की है, ठीक है। देसी गाय का वैज्ञानिक नाम क्या है? बेस इंडिकस, ठीक है। तो देसी गाय का वैज्ञानिक नाम है बेस इंडिकस। उसके बाद देखिए लाल या श्याम वर्ण, सॉरी, साहिवाल का जो साहिवाल गाय है उसका रंग होता है लाल या श्याम वर्ण, ठीक है। भारत में गायों के कुल पंजीकृत नस्लें कितनी हैं? तो सात पंजीकृत नस्लें हैं। दूध की रानी के नाम से बकरी की किस नस्ल को जानते हैं? आनेन। ये क्वेश्चन भी पहले आ चुका। आनेन जो है दूध की रानी के नाम से बकरी जानी जाती है। एक अंडे की, एक अंडे का औसत वजन कितना होता है? तो अंडे का औसत वजन होता है अठावन ग्राम। भेड़ की ऊन कब नहीं उतारनी चाहिए? तो जो भेड़ की ऊन है, एक तो अधिक गर्मी हो तब और एक अधिक सर्दी हो तब नहीं उतारनी चाहिए, ठीक है। भारत में सबसे ज़्यादा ऊन देने वाली भेड़ की नस्ल कौन सी है? तो जो हिसार हेल है, ये भेड़ की सबसे ज़्यादा ऊन देने वाली नस्ल है। भेड़ से ऊन वर्ष के किन महीनों में प्राप्त की जाती है? तो अभी बताया था, न तो तब ज़्यादा गर्मी हो और न तब ज़्यादा सर्दी हो। तो कब? एक तो मार्च में, मार्च और अप्रैल में, एक सितंबर और अक्टूबर में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भेड़ को औसतन कितने लीटर पानी की प्रतिदिन आवश्यकता होती है? तो चार से पाँच लीटर प्रतिदिन की आवश्यकता होती है। पशुओं में खुरेरा क्यों किया जाता है? तो रक्त संचार बढ़ाने के लिए खुरेरा किया जाता है। सल्फर युक्त विटामिन, जिसमें सल्फर होता है तो ये होता है थायमिन व बायोटिन। तो थायमिन कौन सा है? बी वन, ठीक है। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। आपका इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।